तो शुरू करते हैं नेम टाइम का नाम लेकर। और जैसा कि पिछले एपिसोड में हमने देखा था, lin dong ने ली कियान से वो हेयर पिन छीन लिया था और इसे देख करके वो लेडी अपनी Ling Qingzhu और उसके पीछे खड़ा बंदा खास करके कुछ ज़्यादा ही शॉक्ड हो जाते हैं। अब आगे उस बंदे को शॉक्ड देख करके Ling Qingzhu कहती है इस बंदे के पास कोई स्पेशल टेक्निक है शायद जिससे इसने टाइम को फ्रीज किया और वो हेयर पिन छीन लिया था। फिर भी ये बंदा काफी इंटरेस्टिंग है। और Ling Qingzhu इसकी आंख आंखें लगातार ब्लिंक कर रही थी, चेहरे पर एक कॉम्प्लेक्स इमोशंस था। हालांकि इस स्ट्रेंथ से Ling Qingzhu को ज़्यादा कोई फर्क तो नहीं पड़ रहा था, फिर भी lin dong का जो तरक्की था इसे देखकर ये भी हैरान थी। इस समय ये अपने नकाब के अंदर अपने होठों को काट रही थी। नॉर्मली ये काफ़ी काम रहती थी, पर इस बार इसके वो शरीर में भी फ्लक्चुएशंस तो हो ही रहे थे। अब इधर ली क्वान को lin dong के कहने पर जो इसका प्राइस रहता है हेयर पिन का वो सब भी पे करना पड़ता है। ये गुस्सा तो कर रहा था कि ठीक है वेट करो, ग्रेट सेक्ट कंपटीशन में मैं तुम्हें बताऊंगा। अब ली कियान उस ओल्ड मैन से पूछता है कि इस हेयर पिन का कितना हुआ, तो वो मिडिल एज मैन बताते हैं सिक्स मिलियन निर्वाणा पिल्स। कुछ भी करके ये सब इसे पे करना पड़ता है और यहाँ से अपनी टीम को लेकर के यह निकल जाता है। पर फिर भी ये जाते जाते कह के जाता है, उम्मीद करूंगा कि इस बार तुम्हारा डाओ सेक्ट पिछले बार जैसा यूजलेस नहीं होगा। उसके जाने के बाद डाओ सेक्ट के जो भी डिसाइपल्स थे lin dong की तारीफ कर रहे थे, सभी इस समय काफी खुश थे। इधर ये हेयर पिन हुआंग वांग को देता है और कहता है ये गिफ्ट है मेरे तरफ से तुम्हें। हुआंग वांग ये ले तो लेती है पर इस समय थोड़ा ब्लश कर रही थी। वांग यान भी अब lin dong से काफी प्रभावित हुआ था और काफी एक्साइटेड भी था कि मतलब तुम्हारे पास इस प्रकार की भी टेक्निक्स हैं। lin dong अभी कुछ बोलने ही वाला था तब ये फील करता है कि कोई तो इसे घूर रहा है। इसकी नजरें पड़ती हैं उस डायरेक्शन में जहां पर दो लोग खड़े थे और इसे घूर रहे थे। जैसे इनकी आंखें उस लड़की यानी किंगजू की आंखों से मिलती है, lin dong की बॉडी फ्रीज सी हो जाती है। जायो जायो इस सीन को देखकर हैरान थी और कहती ये तो लड़की ये Ling Qingzhu है। वांग यान भी कहता है। फिर ये कहता है इस लड़की के तो दीवाने बहुत सारे सेक्ट के हैं पर आज तक कोई भी इसके दिल को पिघला नहीं पाया। और बड़ी बात ये थी कि सबकी नजरों के सामने वो वुमेन हवा में थोड़ी उड़ती है और lin dong के पास आके खड़ी हो जाती है। बहुत सारे लोग हैरान हो जाते हैं। ये लड़की Ling Qingzhu नॉर्मली किसी से बात भी नहीं करती है। lin dong भी गहरी सांस लेता है और इसे देख करके एक स्माइल देता है। अब ये अपने हाथ आगे बढ़ाता है Ling Qingzhu की तरफ और कहता है नाइस टू मीट यू, मेरा नाम lin dong है और मैं ग्रेट यान एम्पायर से हूँ। सब लोग सोच रहे थे क्या ये बंदा पागल है, ईस्टर्न जुआन सेक्ट में Ling Qingzhu से हाथ मिलाना मतलब ये किसी को देखती भी नहीं है। इवन वांग यान यिंग जायो जायो सभी इस समय थोड़े स्तब्ध हो जाते हैं। किंगजू भी इस समय lin dong को घूर रही थी और बड़ी बात lin dong की नजरें इससे अब झुक भी नहीं रही थी, मतलब ये पहले वाला वो बच्चा नहीं रह गया था। और किंगजू को भी मालूम था इस बंदे ने पांच साल में क्या ही मेहनत किया होगा। ये भी अपने हाथ बढ़ाती है और एक आधी सेकंड के लिए lin dong से हाथ मिलाती है और कहती है कि मैं, मैं nine heavens supreme purity palace की Ling Qingzhu. और इसमें बहुत सारे लोग ऐसे थे मानो जो lin dong को मारना चाहते हो। फाइनली किंगजू बोलती है, lin dong को एक कॉन्ग्रेचुलेट करती है कि तुमने जो पास्ट में प्रॉमिस किया था तुमने सच में पूरा कर दिया। lin dong हंसता और कहता है मैं शायद पास्ट में गलत था। फिर ये हंसते हुए कहता है टेंशन मतलब वो चीज़ जो थी मैं अभी उसको नहीं बोलूंगा। अगर आपको पता है कि lin dong किस चीज़ के बारे में बात कर रहा है।
तो मुझे comment में बताना। और लिंगडोंग ये तो समझ ही रहा था कि Ling Qingzhou अभी बहुत ज़्यादा पावरफुल है, ली कियान से भी ज़्यादा। ये सुन करके जब ये कहता कि मैं वो बात अभी नहीं बोलूंगा तो किंगजू कहती है अगर तुम बोले तो मैं तुम्हें ग्रेट सेक्ट कंपटीशन में पार्टिसिपेट भी नहीं करने दूंगी, मतलब कि मार दूंगी। बहुत सारे लोग इनका कन्वर्सेशन सुन रहे थे और इन्हें कुछ समझ में नहीं आ रहा था। फिर ये यहाँ से जाने लगती है और कहती है ग्रेट सेक्ट कंपटीशन में अच्छे से परफॉर्म करना और युआन गेट से सावधान रहना। अब जब Ling Qingzhou जाने लगती है तो लिंगडोंग बोलता है समय मिलेगा तो मैं वो शब्द जरूर कहूंगा, पर अभी वो टाइम नहीं आया। किंगजू जो जा रही थी अचानक से रुकती और कहती है वो शब्द तभी कहना जब तुम्हें अपनी जान न प्यारी हो, या तो तुम ज्यादा पावरफुल बन जाओ। वांग यान जो इनकी बातें सुना था वो ये तो समझ जाता है शायद लिंग डोंग और Ling Qingzhou एक दूसरे से पहले मिल चुके हैं। जायो जायो भी हाँ में सर हिलाती है, पर जायो जायो के पीछे खड़ी वो लड़की वान वान, इस समय इसका चेहरा थोड़ा अलग सा हो गया था और ये जायो जायो से कहती है मैं इससे भी आउटस्टैंडिंग बनूंगी फ्यूचर में। जायो जायो हैरान हो जाती है, पहली बार इसकी बहन ने ऐसा कुछ कहा था, पर अगर कोई ध्यान देता तो जो वन वन की आंखें थी नॉर्मली वो ब्लैक रहती थी, पर धीरे धीरे उसमें एक ब्लू कलर आ रहा था और इसके ब्लैक कलर से अब मर्ज होना भी शुरू हो गया था। जायो जायो भी कहती मैं तुम में भरोसा करती हूँ, मुझे मालूम है एक दिन तुम किंगजू से भी ज़्यादा पावरफुल बनोगी। अंदर लिंगडोंग थोड़ा खुश था कि पाँच साल बाद हम मिले और माहौल मतलब ठीक ही था। अब फाइनली वांगयांग पूछ ही लेते हैं तो तुम उसे जानते हो, तो लिंगडोंग कहानी सुना देता है कि पाँच साल पहले हम मिल गए थे गलती से ग्रेट यान एम्पायर में। फिर लिंगडोंग कहता है फिलहाल अब यहाँ से निकलते हैं। रास्ते में इन्हें कई सारे सोल ट्रेजर्स वगैरह दिख रहे थे, पर अचानक से एक स्टॉल के पास जब ये जा रहा था तो इसके स्टोन टैलिस्मैन में थोड़े से फ्लक्चुएशन होते हैं। तब ये उधर देखता तो एक डैमेज कॉपर कॉल्ड्रन था, हालांकि फ्लक्चुएशन थोड़ा कम था, पर लिंगडोंग इस टूटी हुई चीज में थोड़ा इंटरेस्टेड हो जाता है और लिंगडोंग इससे इसका दाम पूछने लगता है। इस दौरान लिंगडोंग पूछता है इस ओल्ड मैन से क्या तुम्हें पता है ये क्या चीज़ है? ओल्ड मैन कहता है मुझे तो नहीं पता, अगर पता होता तो मैं इस चीज़ को क्यों बेचता। ये बोलता है कि मैंने ट्राई किया इस पर हर एक मेथड्स को, पर मुझे कुछ पता नहीं चला इस ट्रेजर के बारे में। लिंगडोंग इससे इसका दाम पूछता है तो ये बंदा बोलता है दस मिलियन निर्वाणा पिल्स। लिंगडोंग कहता है तुम लालची हो रहे हो, तुम्हें इसके बारे में भी कुछ नहीं पता, फिर भी इतना हाई प्राइस। एक्चुअली ये टूटा हुआ भी है और वैसे भी लिंगडोंग के पास इतने निर्वाणा पिल्स तो थे नहीं, क्योंकि वो फॉर्मेशन बनाने, बनाते टाइम इसने अच्छे खासे निर्वाणा पिल्स यूज कर लिए थे। लिंगडोंग अब वापस आने को देखता है, तभी फिर से वान वान इसे निर्वाणा पिल से भरे हुए कियानकुन बैग पकड़ाती है। हालांकि लिंगडोंग देखता है कि फिलहाल वान वान थोड़ी अपसेट थी, शायद Ling Qingzhou के आने की वजह से। अब इस ब्रॉन्ज कॉल्ड्रन को लिंगडोंग खरीद लेता है और ये सभी वापस जाते हैं अपने कैंप में। पर जब ये वापस आ रहे थे तो इनके जो सेक्ट मास्टर्स थे, अलग अलग हॉल सेक्ट मास्टर्स जैसे कि कीली, चेंजन वगैरह, इनका चेहरा थोड़ा सा सीरियस था और ये लोग पूछते कि मतलब तुम लोग युआन गेट से फाइट किए। लिंगडोंग अब बोलना पड़ता है कि हाँ मैं फाइट तो किया। फिर कीली पूछते हैं और तुमने ली कियान को पीछे हटने पर मजबूर कर दिया। लिंगडोंग कहता हाँ मैं थोड़ा लकी था और मैंने एक ट्रिक यूज किया था। और ये बात सुनते ही जब तक कि कीली कुछ बोलते हैं तब तक सेक्ट मास्टर चेन झेन यानी डेसोलेट सेक्ट वाले बोलते हैं कि मुझे मालूम था ये बच्चा हमें भी आश्चर्यचकित कर देगा। ये काफ़ी खुश थे।
कीली भी काफी खुश थे और ये समझाते हैं कि जब सेक्ट कंपटीशन शुरू हो जाएगा तो युवान गेट से ज़्यादा ही सावधान रहना पड़ेगा तुम लोगों को। सभी डिसाइपल्स अपने अपने रूम में चले जाते हैं, पर चेन जेन वगैरह भी जानते थे कि वो ली कियान उन तीनों लायन किंग्स में सबसे वीकेस्ट है, उससे ऊपर लिटिल स्पिरिट किंग और लिटिल युवान किंग है। अब इधर सीन शिफ्ट होता है, रात का समय था, यूनिक डेविल सिटी में ही युवान गेट वगैरह जहां पर रुके हुए थे उस सीन को दिखाया जाता है। और यहाँ पर वो तीनों लिटिल किंग्स थे, खास करके ली कियान, जिसे अभी लिंगडोंग ने थोड़े समय पहले ही हराया था। इसका चेहरा गुस्से में था और इससे स्पिरिट किंग पूछ रहा था, मैंने सुना कि तुम्हें एक डाओ सेक्ट के बंदे ने हरा दिया। ली कियान कहता है अरे उसने कोई ट्रिक यूज किया, वन ऑन वन बैटल में मैं उसे अच्छे से बताऊंगा। अब ये दोनों बात कर रहे थे, पर वो जो युवान किंग था वो चुपचाप इनकी बातें सुन रहा था और इनमें बिल्कुल भी वो इंटरेस्टेड नहीं था। और बातों बातों में ली कियान बोल ही देता है, अरे वो लड़का उसका नाम लिंग डोंग है और मैंने ये भी देखा कि वो Ling Qingzhu से भी मिला। ये सुनते ही जो सबसे पावरफुल लिटिल किंग है यानी युवान किंग, वो फाइनली अपनी आंखें खोलता है और अचानक से गायब होकर के ली कियान के सामने प्रकट होता है और कहता है क्या वो मरना चाहता है? उसे नहीं पता कि Ling Qingzhu को कौन पसंद करता है। मैं युवान किंग को गुस्से में देख करके थंडर किंग ली कियान और स्पिरिट किंग नाम मुझे याद नहीं, दोनों समझ जाते हैं कि ग्रेट सेक्ट कंपटीशन में डाओ सेक्ट का इस बार बुरा हाल होने वाला है, पहले से भी ज्यादा। इधर दो दिन और बीत गए थे और जितने भी सुपर सेक्ट के लोग आने वाले थे सभी आ चुके थे। और इन दो दिनों में लिंगडोंग वो जो कॉपर कॉल्ड्रन था उसके बारे में स्टडी करता है और कुछ अपने टेक्निक्स को भी, पर अभी भी ये काफी निराश था। ये बहुत सारे मेथड्स यूज कर लिया था, पर वो जो डार्क रेड कॉपर कॉल्ड्रन था उसके रहस्य को ये भी नहीं जान पा रहा था और इसे समझ में नहीं आ रहा था कि इस चीज में क्या मिसिंग है। ये सोच रहा था कि स्टोन टालिस्मैन में फ्लक्चुएशन हुआ था, मतलब ये चीज नॉर्मल तो नहीं है। इस कॉपर कॉल्ड्रन पर कुछ ड्राइंग्स भी बने हुए थे और समय के साथ शायद वो थोड़े बहुत मिट गए थे। अब इसे ये रखने ही जा रहा था अपने क्यानकुन बैग में, तभी अचानक से इसके दिमाग में एक चीज आता है, शायद इस कॉपर कॉल्ड्रन में एक फ्लेम मिसिंग है। अब ये सोचता है इसको ये जलाएगा, चलो ठीक है क्या ही बात है, अगर नहीं काम आया तो दस मिलियन निर्वाणा पिल्स बेकार ही जाएंगे ना, तो क्या करना है, ऑप्शन भी नहीं था कुछ। अब लिंग डोंग अपने फ्लिक ऑफ द फिंगर से अपने निर्वाणा फ्लेम को बाहर निकालता है और इस कॉपर कॉल्ड्रन पर डालने लगता है और तुरंत ही ये कॉल्ड्रन मेल्ट होने लगता है। लिंग डोंग सोचता है शायद इसने गलत किया और शायद इस मेथड को इसको समझ में आता है किसी ने ट्राई कर लिया है, तो ये बीच में ही रोक देता है। अब तो इसका पूरा इरादा ही मर चुका था। ये इस कॉपर कॉल्ड्रन को एक डस्टबिन की तरफ फेंक देता है और अपने कल्टीवेशन में घुस जाता है। पर बड़ी बात ये थी, इसने जहां पर फेंका था वहां धीरे धीरे वो कॉपर कॉल्ड्रन क्योंकि जल चुका था तो एक लिक्विड में बदलने लगता है और पूरी तरह से पिघलने के बाद बस एक डार्क रेड कलर का कॉपर लिक्विड बचता है और इसमें से अचानक से कुछ रेड लाइट्स भी बाहर आने लगती है और हवा में आके रुक जाती है। लिंग डोंग जो कि इस समय कल्टीवेशन कर रहा था ये हैरान हो जाता है और अपनी आंखें खोलता है। अब इसे समझ में आता मतलब इसे डिस्ट्रॉय करना था, इसके अंदर में क्या चीज है उसे पाने के लिए। फिर भी इसे समझ में नहीं आ रहा था ये है क्या चीज। अब इसे जब ये ध्यान से देखने लगता है तो उस लिक्विड में से कुछ स्ट्रेंज लाइंस और पिक्चर दिखते हैं। तो बेसिकली ये एक मैप था। ये तुरंत इस मैप का अपने मेंटल एनर्जी से एक पिक्चर लेता है और नीगोंग वांग में स्टोर कर लेता है। और ये जो रेड लाइंस बनी हुई थी उस लिक्विड से धीरे धीरे ये कंडेंस होकर एक लाइट जेड टोकन में बदल जाती है हाथ के आकार में, और इसे लिंगडोंग रख लेता है। पर इसमें कुछ कैरेक्टर्स लिखे हुए थे। लिखा हुआ था इस पर बर्निंग स्काई एंशियंट स्टैश, मतलब ये शायद किसी एक सोल ट्रेजर का मैप था और ये यूनिक डेविल रीजन में ही था जहां पर वो कंपटीशन होने वाला था और शायद ये एक प्योर युवान ट्रेजर हो सकता है। ये सोचता है कि जब ये एंशियंट डेविल रीजन में जाएगा तो सिस्टर जायो जायो और बाकियों से इसके बारे में पूछेगा और इस चीज को ये लोग ढूंढेंगे। इसके बाद भी ये रुकता नहीं है। इसे रखने के बाद इसके बॉडी से एक लाइट निकलती है कुछ हैंड साइंस बनाने के बाद। ये एक फॉर्मेशन था जो कि काफी मिस्टीरियस लग रहा था। ये वही फॉर्मेशन था एंशियंट यूनिवर्स फॉर्मेशन, यानी वो अलादीन की चटाई वाला। अब तक इसका यूज ये एक ही चीज में कर रहा था, युवान पावर, मेंटल एनर्जी और डेवोरिंग पावर को मिक्स करने में। पर इसे अब समझ में आ रहा था ये एंशियंट यूनिवर्स फॉर्मेशन ये काफी गहरी चीज है, इसके अलग भी यूजेस हैं। जब ये इस फॉर्मेशन को क्लॉकवाइज घुमाता था तो ये तीनों एनर्जीज मर्ज होती थी। अगर ये एंटी क्लॉकवाइज घुमाए तो क्या होगा? तो इसने देखा था कि इसमें कुछ चेंजेस आते हैं और जो एनर्जी रहती है वो और भी ज्यादा टेरिफाइंग रहती है। मतलब क्लॉकवाइज में पावर मर्ज होता है और एंटी क्लॉकवाइज में सेपरेशन। धीरे धीरे अब इसे एंशियंट यूनिवर्स फॉर्मेशन के कुछ रहस्य पता चल रहे थे और इस टेक्निक से शायद ये ग्रेट सेक्ट कंपटीशन में तहलका मचा सकता था एंटी क्लॉकवाइज वाली टेक्निक से। दो दिन और निकल जाते हैं। इस समय तक यूनिक डेविल रीजन को एक एरे फॉर्मेशन से घेर दिया गया था जो कि बहुत सारे सेक्ट के लोगों के द्वारा क्रिएट किया गया था पुराने टाइम से ही। बहुत सारे लोग, मतलब ये शायद यूनिक डेविल रीजन में जाने का रास्ता था, यहाँ पर इकट्ठा हो चुके थे, जैसे कि डाओ सेक्ट वाले आ चुके थे। दूर में खड़े कुछ लोग थे, इन्हें देखकर लिंगडोंग समझ जाता है ये लोग स्वॉर्ड की यानी स्वॉर्ड सेक्ट वाले हैं। इनमें सबसे पावरफुल बंदा जू लिंग है जो कि नाइन स्टार निर्वाणा के पीक पर है और उसने वहां की सबसे powerful technique sword saint art भी सीख ली है। और ये जो टेक्निक है वो स्काई एम्परर स्क्रिप्चर की कंपेरेबल है। ये सब बातें लिंगडोंग को जायो जायो बता रही थी और बगल में बताती ये लोग डिवाइन सेक्ट के हैं, उसके बाजू वाले सिंबल वैली के हैं। ये सभी लोग मेंटल एनर्जी कल्टीवेशन में बहुत आगे हैं। एक बंदे का नाम बताती है जो कि सिंबल वैली का था, उसका नाम माओ शान था और उस बंदे का तो mental energy nine star heavenly symbol level पर है। और एक लड़की थी और उस पर लिंगडोंग की नजर जाती है जिसका नाम जू यान था। वो भी काफी पावरफुल मेंटल फ्लक्चुएशंस बाहर दे रही थी। लिंगडोंग भी अब सोचने लगता है इसका तो अभी mental energy level six star nirvana seal पर है और ये दो बंदे ऐसे थे, एक लड़का और एक लड़की, जिनका मेंटल एनर्जी नाइन स्टार पर पहुंच चुका था और कुछ लोग फिजिकल बॉडी में काफी अच्छे दिख रहे थे। ये लोग थे ग्रेट डेसोलेट पैलेस वाले, सुपर सेक्ट वाले। मतलब पूरा इन्फॉर्मेशन धीरे धीरे जायो जायो लिंगडोंग को दे रही थी। अब इस समय तक nine heavens supreme purity palace वाले भी पहुंच जाते हैं और सबसे आगे में जो लड़की खड़ी थी उसके पैरों पर मानो एक हरे कमल का फूल खिला हो। ये वही थी Ling Qingzhou. और जब ये प्रकट होती है तो आधे से ज्यादा डिसाइपल्स तो बस इसी को देख रहे थे। तभी लिंगडोंग की नजर किंगजू के पीछे खड़ी जस्ट बाजू में शायद एक लड़की पर जाता है। ये थी अपनी सूरवो। इसने भी ग्रीन ड्रेस पहन के रखा था और ये पहले जैसी बिल्कुल भी कमजोर नहीं दिख रही थी। सुरवो लगातार अपने आसपास के जूनियर और सीनियर ब्रदर से बातें कर रही थी और जैसे ये लिंगडोंग को देखती है काफी खुश हो जाती है और काफी एक्साइटेड भी। इसे देख करके लिंगडोंग भी एक फेंट स्माइल देता है। डाओ सेक्ट वाली भी हैरान थी, ये बंदा जहां पर जाता है इसको पहचानने वाले लोग मिल ही जाते हैं। जायो जायो भी कहती मतलब तुम्हारा नेटवर्क काफी अच्छा है लिंगडोंग। अब लिंगडोंग बताता है इस लड़की से मैं हंड्रेड एम्पायर वॉर के टाइम मिला था। इधर Ling Qingzhou भी हैरान थी सूरवो के एक्शंस को देख करके। किंगजू भी इससे पूछ रही थी मतलब तुम इसे जानती हो? अब सूरवो बताने लगती है अगर बिग ब्रदर लिंगडोंग नहीं होते तो मैं हंड्रेड एम्पायर वॉर में ही मारी जाती, और बिग ब्रदर लिंगडोंग तो काफी पावरफुल है, वो एक लो रैंक एम्पायर से आए थे फिर भी वो चैंपियन बने। ये पूरी कहानी सुनाती है। किंगजू इसकी बातें बस सुन रही थी। तभी इधर लिंगडोंग फील करता कि चलो युवान गेट वाले भी आ चुके हैं और सबसे आगे खड़े थे थ्री लिटिल किंग्स, जिनको कि यंगर जनरेशन के जीनियस माने जाते हैं। अब जायो जायो बताती है कि ली कियान यानी थंडर किंग को तो तुम जाने गए हो, उसके बगल में जो खड़ा है वो लिटिल स्पिरिट किंग है, उसका नाम है लिंग जैन, पर इनमें सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट जो तुमको सबसे लेफ्ट साइड में दिख रहा है उसका नाम है युवान किंग युवान कांग। और इस समय जायो जायो का जो एक्सप्रेशन था थोड़ा सीरियस था। बहुत सारे लोग युवान कांग को अब देख रहे थे, हालांकि ज्यादा हैंडसम नहीं था पर पावरफुल था, इसलिए सभी की नजर अब किंगजू से होते हुए युवान कांग पर पड़ती है। युवान कांग Ling Qingzhou की तरफ देखता और कहता है तो इस बार तुम ही लीड कर रही हो, उम्मीद करूंगा कि तुम थोड़ा होल्ड बैक करोगी। ये सुन करके किंगजू कहती है अरे आप तो मुझसे भी ज्यादा पावरफुल हो, आप जोक अच्छा मार लेते हो। पर उसके बाद किंगजू इस पर ध्यान भी नहीं देती है, इसकी नजर लिंग डोंग की तरफ थी। युवान कांग फिर बोलता है किंगजू तुम काफी हम्बल हो, मुझे मालूम है अगर मेरी तुमसे फाइट हो तो फाइट काफी लंबी चलेगी। अब इधर युवान कांग भी डाओ सेक्ट की तरफ देखता है और ये हंसते हुए कहता है यिंग जायो जायो वांग यान, तो फाइनली तुम लोग आ ही गए मेरे पुराने साथी। हालांकि युवान कांग बात तो अच्छे से कर रहा था पर इसके आंखों में किलिंग इंटेंट को देखा जा सकता था। इस दौरान ये कहता है मैंने सुना है कि डाओ सेक्ट में इस बार हंड्रेड एम्पायर वॉर का चैंपियन ज्वाइन किया है, उम्मीद है वो एक चिकन नहीं होगा। सभी लोग अब समझ रहे थे युवान गेट और डाओ सेक्ट में फिर से एक खतरनाक भिड़ंत होगी। सूरवो भी थोड़ा चिंतित थे अपने भाई लिंग डोंग यानी डाओ सेक्ट वालों के लिए। युवान कांग भाषण दे रहा था पर लिंग डोंग को कोई फर्क नहीं पड़ रहा था और फिर ये बोल ही देता है लगता है आप लोग भूल गए कि पास में मेरे सीनियर जाओ टोंग ने युवान गेट के तीन लिटिल किंग्स को भी मारा था। ये सुन करके ली कियान यानी थंडर किंग बोलता है बच्चे लगता है तुम अपनी लिमिट नहीं जानते हो, तुम जाओ टोंग नहीं हो। हालांकि जाओ टोंग ने हमारे तीन सीनियर्स को मारा था पर वो भी मारा गया था। फिर लिंगडोंग हंसता है तो मारा किसने? तुम्हारे सेक्ट मास्टर ने। सोचो एक डिसाइपल को मारने के लिए तुम्हारे सेक्ट मास्टर को आना पड़े तो तुम खुद ही सोच लो। ये सुन करके लिंग जैन और ली कियान का तो चेहरा ही उतर जाता है, पर युवान कांग बस चुपचाप देख रहा था। पर युवान कांग फिर बोलता है लगता है डाओ सेक्ट को हमने लंबे समय से अच्छा सबक नहीं सिखाया, ग्रेट सेक्ट कंपटीशन में तुम्हें पता चल ही जाएगा। लिंगडोंग कहता है कुछ चीजें शायद हमें लास्ट के बाद ही बोलना चाहिए या नहीं बोलना चाहिए। युवान कांग कहता है तुम काफी बोल्ड हो, और लिंगडोंग जानबूझ करके युवान कांग को चिढ़ा रहा था। बहुत सारे लोग सोच रहे थे कि इस बार डाओ सेक्ट का बहुत बुरा हाल होगा। अब इस दौरान लिंगडोंग पूछता है तो मतलब ये युवान कांग यंगर जनरेशन में ईस्टर्न जुआन रीजन का सबसे पावरफुल बंदा है। तो जायो जायो कहती है नहीं एक और है। लिंगडोंग पूछता है कौन? तो ये बताती है जो वांटेड लिस्ट है ना उसमें फर्स्ट रैंक का बंदा। लिंगडोंग कहता है कौन है ये? वो बताती है कि घोस्ट मास्क चेन गुई। लिंगडोंग कहता है ये चेन गुई कौन है, पहली बार इसने नाम सुना था ये। फिर ये बताती है कि ये बंदा शायद ईस्टर्न जुआन रीजन का है भी नहीं, पर वो कभी भी आता और कभी भी जाता है, कोई उसे आज तक पकड़ नहीं पाया। एक बार युवान कांग ने भी उससे फाइट किया था पर वो जीत नहीं पाया था।
यानी कि युवान कांग। लिंगडोंग कहता है अच्छा तो यही बात है, मतलब यूनिक डेविल रीजन में बाहर के देश के भी लोग आ सकते हैं कॉन्टिनेंट के। और इस समय डेविल रीजन से थोड़ी दूरी पर एक सीन दिखाया जाता है, शायद 500 किलोमीटर की दूरी पर दो लोग काफी तेजी से बढ़ रहे थे डेविल रीजन की तरफ। इनमें से एक लड़का था और एक लड़की, और लड़का कहता है कि जूनियर सिस्टर वेट, हम जल्दी ही पहुंच जाएंगे डेविल रीजन में। ये सुनकर के वो लड़की कहती अगर तुम्हें धीरे ही चलना है तो मैं जा रही हूँ, फिर आप मत आओ। और इसके साथ जो ये बंदा था ये वो वही बंदा था, घोष मास्क चैन गुई। अब चैन गुई पूछता तुम पहली बार इतनी जल्दी में हो जूनियर सिस्टर, क्या तुम डेविल्स रीजन में किसी बंदे के लिए जा रही हो? लड़की कहती है जब मैं वहां पहुंच जाऊंगी तो आपको खुद ही पता चल जाएगा और मैं जरूर अपने टीचर को बताऊंगी यहाँ से जाने के बाद कि आप मुझे प्रोटेक्ट नहीं कर पाए। चैनगुई कहता है मतलब टीचर भी तुम्हें नहीं डांटते, ठीक है ठीक है, मैं तुम्हें प्रोटेक्ट करूंगा, टेंशन मत लो। अब इस समय जहां पर ये लोग डिसाइपल्स खड़े थे, सामने का जो एक रीजन था वहां पर कुछ फ्लक्चुएशंस हो रहे थे और एक स्पेस अब खुल रहा था। अब इस दौरान जायो जायो सबको बोलती है कि हम सभी को अपने ऑरा को लिंक करना पड़ेगा ताकि हम इस स्पेस में जाएं तो अलग अलग जगह जाके ना गिरे, नहीं तो ढूंढना मुश्किल होगा। सभी लोग तुरंत ही अपने ऑरा को लिंक करते हैं। लिंगडोंग पूछा ठीक है जैसे जा रहे हैं क्या हमें वापस भी वैसे ही आना है? तो ये सुनकर के ये बताती है कि यूनिक डेविल रीजन में जहां हम एंटर करने वाले हैं वहां पर फॉर्मेशंस हैं और वहां पर जाने के बाद हम वापस आ सकते हैं। और उसी फॉर्मेशन के पास आते समय लास्ट टाइम हमारा युवान गेट से फाइट हुआ था, तो आते समय सभी को एक साथ रहना जरूरी है। अब इधर वो स्पेस खुल जाता है, वहां पर एक वॉर्टेक्स बन चुका था और बहुत सारे लोग अलग अलग डायरेक्शन से इस वॉर्टेक्स में कूदने लगे थे। कई सेक्ट के जाने के बाद जायो जायो वगैरह का ग्रुप भी अंदर मूव करता है। अब बाहर खड़े सीनियर कीली चैन जैन थोड़े टेंशन में थे कि इस बार हमारे डिसाइपल्स के साथ क्या होगा। खास इनकी टेंशन ये थी, वो जो तीन लिटिल्स किंग्स हैं युआन गेट वाले, वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, पर फिर भी चैन जैन कहते टेंशन नहीं है, इस बार वो लिटिल मॉन्स्टर भी तो है लिंगडोंग, वो कुछ भी कर सकता है। कीली भी इनकी बात से सहमत थे। फिर ये बोलते देखते हैं इस बार ये बंदा कितने लोगों को आश्चर्यचकित करता है और क्या इस कंपटीशन के बाद ये सीनियर जाओ टोंग को क्रॉस कर लेगा या नहीं। अब इधर इस यूनिक डेविल रीजन में ये लोग पहुंच चुके थे। यहाँ की जमीन पूरी तरह से बंजर दिख रही थी, कुछ क्रैक्स भी थे, तो अंदर में स्पेस के थ्रू आने के कारण अलग अलग लोग अलग अलग डायरेक्शन में पहुंचे थे। तो फिलहाल ये लोग उम्मीद कर रहे थे कि डाओ से वाले ये लोग युवान गेट से जल्दी नहीं टकराएंगे। अब ये धीरे धीरे आगे बढ़ने लगते हैं, पर जैसे ये लोग आगे बढ़ रहे थे जमीन में क्रैक्स आने लगते हैं और जायंट एंड्स बाहर निकलने लगते हैं और इनके टीम को पूरी तरह से घेर लेते हैं। अब इस समय ये लोग तैयार थे ही नहीं और अचानक से इन पर एक जायंट एंड्स के ग्रुप ने हमला कर दिया था और बहुत कम लोगों ने इस सीन को देखा था, पर वन वन इसे पहले ही फील कर ली थी। ये तुरंत ही सबको सावधान करती है। जायो जायो देखती है और कहती है ये तो डेविल एंड्स हैं, काफी बड़ी मुसीबत हमारे लिए। अब ये जो एंड्स थे इनका बॉडी इंसानों का जैसा और जो चेहरा था वो चींटियों का जैसा था और जो काफी पावरफुल थे। लिंगडोंग के हाथों में इसका ब्लैक ट्री था और लगातार ये इन एंड्स पर अटैक कर रहा था और क्योंकि ये डेविल एंड्स थे तो इनकी संख्या काफी ज्यादा थी और लिंगडोंग वगैरह अपना युवान पावर यहाँ पर ज्यादा खर्च नहीं करना चाहते थे। और बड़ी बात ये थी जब ये लोग भाग रहे थे तो ज्यादातर जो चींटियां थी वो हुआन वान का डायरेक्शन में पड़ रही थी और ये इन चींटियों का जो क्लॉज थे इतने पावरफुल थे कि अगर कोई सिक्स स्टार निर्वाणा का भी बंदा है और उसका गोल्डन आर्मर है तो ये उसे भी डिस्ट्रॉय कर सकती थी।
और वो भी एक ही अटैक में। और लिंगडोंग को क्यों नहीं समझ में आ रहा था कि लड़कियां हुआन वान की तरफ क्यों बढ़ रही हैं। और शायद लिंगडोंग अब सोचता है मे बी हुआन वान इनके ग्रुप में सबसे ज्यादा पावरफुल है, इसलिए ये चींटियां इसकी तरफ बढ़ रही हैं। लोगों को तो नहीं पता, पर लिंगडोंग को पता था कि वन वन एक रिनकारनेटर है। और जो लोग पूछ रहे थे कि वन वन रिनकारनेटर है और वो एक आइस क्वीन है, और एक और बात बता दूं तो वो इस दुनिया की नहीं है, जिस दुनिया में जायो यान गया था बाद में वो वहां की है, यानी कि ग्रेट थाउजेंड वर्ल्ड की है। फिर ये सोचता है क्या रिनकारनेटर रीजन है या कुछ और। फिर लिंगडोंग फाइनली ध्यान आता है और ये वन वन से कहता है अपना सोनिक वेव अटैक इन पर यूज करो। पर वन वन कहती मैं सोनिक वेव अटैक तो कर दूंगी, पर इनका मेंटल एनर्जी अगर ज्यादा स्ट्रांग हुआ तो ये उसे भी काट सकती है। लिंगडोंग कहता है इनके पास मेंटल एनर्जी कुछ नहीं है। ये थोड़ी सी सोचती है वन वन और फाइनली अपने जिथर को बजाने लगती है। और जैसे ये शॉक वेव्स निकलते हैं, चींटियां जो काफी तेजी से आगे बढ़ रही थी अब धीरे धीरे स्लो होने लगती हैं और एक एक सोनिक वेव अटैक से कई सारी चींटियां मरने लगती हैं। फाइनली ये लोग चैन की सांस लेते हैं और यहाँ से भागने को अब सोचते ही हैं। तभी वन वन बोलती है सिस्टर जायो जायो शायद जमीन के अंदर कुछ तो है। लिंगडोंग को फिर आश्चर्य होता है इस लड़की को पहले ही हर चीज कैसे पता चल जाता है। वन वन अपने शॉक वेव से एक अटैक करती और जमीन जो काली मिट्टी वाली थी फाइनली थोड़ी उसकी लेयर हटती है और इन्हें कुछ दिखाई देता है। वहां पर कुछ इनको लाशें दिखाई देती हैं जिन्हें शायद इन चींटियों ने में भी खा लिया था। और ये बंदे कोई नॉर्मल बंदे नहीं थे, बल्कि ये लोग एडवांस मिस्टीरियस लाइफ स्टेज के या कुछ तो परफेक्ट लाइफ स्टेज पर भी थे। मतलब ये चींटियां गजब ही होंगी और इन लोगों की हड्डियां सोचो कितनी मजबूत होंगी। लिंगडोंग के मन में पहले यही ख्याल आता है अगर ये मिल गया किसी को तो उसके मिस्टीरियस लाइफ स्टेज में पहुंचने के चांसेस निर्वाणा स्टेज से काफी बढ़ जाएंगे। वांगयान भी पूछते हैं लिंगडोंग वगैरह से क्या हमें ये हड्डियां लेना चाहिए और ये एक ट्रेजर है तो हम छोड़े क्यों। वन वन कहती है, काफी एक्साइटेड थी ये भी। अब ये लोग अटैक करने ही वाले थे, तभी यहाँ पर अचानक से कुछ स्वॉर्ड की वाली एनर्जी फील होती है और ये स्वॉर्ड सेक्ट के लोग आ जाते हैं। और इनके बीच में जो बंदा था कहता है मुझे भी क्यों फील हो रहा था, ये चींटियां क्यों अटैक कर रही हैं। तो समझ में आया कि डाओ सेक्ट वाले यहाँ पर हैं और ये बंदे भी स्वॉर्ड सेक्ट वाले भी, ये जो लाशें पड़ी हुई थी इनमें काफी इंटरेस्टेड थे। और इनमें बीच में जो बंदा था ग्रे क्लॉथ वाला, वो लिंगडोंग की तरफ देखता है और कहता है मेरा नाम जू लिंग है, मैं स्वॉर्ड सेक्ट का हूँ। और कहता है क्यों ना हम इन मिस्टीरियस लाइफ बोन्स को बांट लें आधा आधा। जायो जायो तो इसे जानती थी और इसे मालूम था ये बंदा भी नाइन स्टार निर्वाणा के पीक पर है, तो ये शांत हो जाती है। और लिंगडोंग देखता है इस जूलिंग के अलावा एक और बंदा है जो कि नाइन स्टार निर्वाणा पर है। और इस मामले में डाओ सेक्ट थोड़ा वीक नहीं कहा जा सकता क्योंकि इनकी भी टीम में दो लोग तो नाइन स्टार पर हैं और काफी पावरफुल लोग हैं एट स्टार वाले। लिंगडोंग देखता है जायो जायो की तरफ कि इनका क्या मन है। ये समझ जाता है कि जायो जायो ज्यादा कॉन्फ्लिक्ट नहीं चाहती। पहले इनका एक दुश्मन युआन गेट है, फिर स्वॉर्ड सेक्ट को बनाना और मुसीबतें खड़ी हो सकती हैं। जूलिंग इस समय देख रहा कि जायो जायो एक गहरी सोच में है, पर तभी अचानक से वान वान लिंगडोंग के पास आती और जायो जायो दोनों से कहती कि इन लोगों को पहले ले लेने दीजिए, बाद में हम ले लेंगे। लिंगडोंग भी चौंक जाता है कि वान वान ऐसा क्यों कह रही है। अब जब ये देखता है हुआन वान की आंखों में, इसकी आंखें लोमड़ी की जैसी लग रही थी, शायद इसे कुछ पता चल गया था। पर यह समझ जाता है कि हुआन वान जो भी कह रही है सही होगा और बात भी सही थी क्योंकि वन वन एक रिनकारनेटर है, तो इसके जो सेंसेस हैं, परसेप्शन है फील करने के, लिंगडोंग से भी ज्यादा स्ट्रॉन्गर थे।
नीचे में चार लाशें थी मिस्टीरियस लाइफ बीट्स से बनी हुई। तो ये कहता है जूलिंग भाऊ, आप दो ले लो, दो हम ले लेंगे। जूलिंग कहता है, तुम लिंगडोंग काफी अच्छे इंसान हो, तुम लोगों से बात करके मुझे काफी अच्छा लगा। और इनकी टीम दो लाशों की तरफ बढ़ती है। और इस दौरान लिंगडोंग अपने डाओ सेक्ट के बाकी साथियों को सावधान कर चुका था। सभी डाओ सेक्ट के बंदे अपने निर्वाणा पावर को एक्टिवेट कर चुके थे और अपने निर्वाणा गोल्डन बॉडी को भी। अब इधर स्वॉर्ड सेक्ट वाले जैसे ही आगे बढ़ते हैं, उनका हाथ आगे बढ़ता ही उन लाशों को उठाने के लिए, तभी उन लाशों के बॉडी पर कुछ खतरनाक लेवल के फ्लक्चुएशंस दिखते हैं। लिंगडोंग अब एक चैन की सांस लेते, अच्छा हुआ वन वन ने पहले ही बता दिया। अभी जो लाशें थी इनकी आंखें लाल दिख रही थी और इनमें एक किलिंग इंटेंट ही था, मतलब ये एक किलिंग मशीन्स थी। और चारों लाशें एक साथ उठती हैं हवा में और इन स्वॉर्ड सेक्ट के डिसाइपल्स पर अटैक करने लगती हैं। जूलिंग वगैरह अपनी ऑरा को यूज करते हैं और अपने पावरफुल टेक्निक्स जैसे कि ग्रीन वन स्वॉर्ड फिंगर वगैरह। अब क्योंकि ये चार लाशें काफी पावरफुल थी तो इनके स्वॉर्ड सेक्ट के डिसाइपल्स शुरुआत में ही डिसएडवांटेज में जाने लगते हैं। जायो जायो देख रही थी और फाइनली बोलती ये तो डेमन कॉर्प्सेस हैं। लिंगडोंग पूछता है ये डेमन कॉर्प्स ये क्या चीज होता है? अब ये बताने लगती कि ये जगह जो है काफी केओटिक रहा है पास से ही, तो बहुत से लोग मारे गए हैं और समय के साथ क्योंकि यहाँ पर एवल्स ऑरा भी थे तो डेमोनिक की भी थी, तो इन लाशों में वो डेमोनिक की एंटर कर गई है। हालांकि इनका पावर्स यानी जो लाशें हैं उतना पावरफुल नहीं है जब ये लोग जिंदा रहे होंगे। और ये बताती है कि फिलहाल ये उतने पावरफुल तो नहीं है, पर फिर भी एक एक demon corpse thunder king Li Qian से स्ट्रॉन्गर माना जा सकता है। और इस समय पर इन्हें मालूम था ये चारों बहुत पावरफुल है डेमन कॉर्प्सेस, तो डाओ सेक्ट वाले पीछे भागने लगते हैं। ये देख करके स्वॉर्ड सेक्ट का जूलिंग और इसके बाकी साथी भी हैरान हो जाते हैं। जूलिंग भी कहता है हमें भी भागना ही पड़ेगा, चार डेमन कॉर्प्सेस से हम डील नहीं कर पाएंगे। ये भी अब भागने लगता है। अब ये दोनों टीम जो रहती है यानी डाओ सेक्ट और स्वॉर्ड सेक्ट अलग अलग डायरेक्शन में भाग रहे थे, तो ये जो चारों डेमन कॉर्प्सेस रहते हैं ये कुछ डिसाइड करते हैं मानो, और दो डाओ सेक्ट की तरफ और दो स्वॉर्ड सेक्ट की तरफ भाग जाते हैं। वांग यान हैरान थे और चिंतित भी कि दो डेमन कॉर्प्सेस इनकी तरफ आ रहे हैं। वन वन सोचने लगती करना क्या है। लिंग डोंग थोड़ी देर सोचता है और कहता है सीनियर सिस्टर जायो जायो और ब्रदर वांग यान, अगर आप एक डेमन कॉर्प्स को हैंडल कर पाओ तो एक मेरे पर छोड़ दो। और लिंगडोंग कहता है मैं एक को अपनी तरफ खींच के ले जाता हूँ। जायो जायो थोड़ी चिंतित हो जाती कि तुम अकेले कैसे करोगे, क्योंकि डेमन कॉर्प्सेस ली कियान से भी ज्यादा स्ट्रॉन्गर है। अब जब लिंगडोंग एक तरफ जाने लगता है डेमन कॉर्प्सेस को लेकर, तो वन वन भी इसकी तरफ आती है और कहती है कि मेरे पास हेवनली फिनिक्स जिथर है तो मैं तुम्हारा साथ दे सकती हूँ। और बात भी सही थी, इसका जो सोनिक वेव अटैक है वो डेमन कॉर्प्सेस को भी स्लो कर देता था। लिंगडोंग थोड़ा सोचता है, फिर इसकी बात में हामी हिला देता है। यिंग जायो जायो वगैरह एक डेमन कॉर्प्सेस को हैंडल करने लगती है और इधर लिंगडोंग भी थोड़ा दूर ला करके इस डेमन कॉर्प्स से अब फाइट कर रहा था। साथ में इसकी मदद वन वन अपने सोनिक वेव्स के साथ कर रही थी। इधर लिंगडोंग हेड ऑन इस डेमन कॉर्प्स से फाइट कर रहा था और ये वन वन को पीछे रह के सपोर्ट करने को कहा था। लिंगडोंग ने अब तक अपने ड्रैगन फॉर्म को भी एक्टिवेट कर लिया था।
हाथों में इसके वो ब्लैक ट्री ट्रंक भी था। लिंगडोंग इसे हेड ऑन एक स्लैश मारता है ट्री ट्रंक का, और ये डेमन कॉप्स भी काफी पावरफुल था। इसके एक फिस्ट अटैक से जमीन भी फटने लगती और लिंगडोंग मजबूर हो जाता है दस कदम पीछे हटने पर। मानो इस डेमन कॉप्स की हर एक जगह एक वेपन के समान हो, और ये क्योंकि मर चुका है तो इसको पेन भी नहीं होता था। लिंगडोंग इस समय सफरेस हो चुका था, पर पीछे से जिथर का साउंड इसे सपोर्ट कर रहा था। डेमन कॉप्स के बॉडी में जो मर्डरस औरत उस जिथर के साउंड के कारण ये काफी कमजोर होने लगती है और इस मौके का फायदा उठाकर लिंगडोंग आगे बढ़ता है अपने ग्रीन ड्रैगन स्केल्स को एक्टिवेट करके ट्री ट्रंक से एक पावरफुल अटैक पूरा जोर लगा के इस डेमन कॉप्स पर कर देता है। हालांकि डेमन कॉप्स कुछ कदम पीछे तो हट जाता है, पर इससे भी इसे कुछ फर्क ही नहीं पड़ा था। बॉडी पर बिल्कुल भी एक खरोच भी नहीं आई थी, जबकि लिंगडोंग का ये अटैक आराम से एक नाइन स्टार निर्वाणा के बंदे को भी इंजर्ड कर दे। अब ये थोड़ी देर सोचता है और तुरंत ही अपना डेजोलेट डेमन आई एक्टिवेट करता है और इसके पीछे पीछे अपना दूसरा भी attack great desolate imprisoning heavenly hand भी। पर इन दोनों अटैक के बावजूद डेमन कॉप्स को हल्का फुल्का इंजरी हुआ था। लिंगडोंग को समझ में नहीं आ रहा था अब कुछ। अब इसका ध्यान अपने बॉडी के अंदर व्हाइट लाइट पर जाता है। थोड़ी देर ये सोचता है और वन वन से कहता है, मुझे बस थोड़े समय का टाइम दो। वन वन कहती, ठीक है, पर मैं एक दो मिनट से ज्यादा नहीं दे पाऊंगी क्योंकि ये बहुत पावरफुल है। लिंगडोंग के हाथों में एक लाइट फॉर्मेशन मेटेरियलाइज होने लगा था। उधर डेमन कॉप्स लिंगडोंग की तरफ मूव कर रहा था। वन वन इसे लगातार अपने जिथर से सप्रेस करने की कोशिश कर रही थी और इस बार इसने फिर से अपना ब्लड एसेंस यूज किया था और एक powerful attack demon suppressing tune ये यूज करती और इस समय थोड़े समय के लिए ही सही, पर ये डेमन कॉप्स मानो फ्रीज हो गया हो, पर ये टाइम भी थोड़ा लिमिटेड था। थोड़ी समय में डेमन कॉप्स के आसपास का जो स्पेस था फिर से शैटर्ड हो जाता है और ये काफी तेजी से मूव करता है। इस दौरान वन वन भी एक हल्की आवाज में कराहती है। अब ये डेमन कॉप्स इसकी नजर वन वन पर थी और ये सीधा इसी की तरफ बढ़ता है। ये फिर से अपने फिनिक्स जिथर को बजाने ही जा रही थी, तभी इसके सामने एक फिगर अचानक से प्रकट होता है। लिंगडोंग ने अपने हाथों में ये लाइट फॉर्मेशन बना लिया था जो कि पांच फीट के आसपास का रहा होगा, जो कि इस बार एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूम रहा था। ये वही टेक्निक था एंशिएंट यूनिवर्स फॉर्मेशन का जो लिंगडोंग ने दो तीन दिन पहले ही सीखा था। और तुरंत इस अटैक के इस सील के कांटेक्ट में जैसे ही वो कॉप्स आता है उसकी बॉडी डिसइंटीग्रेट करने लगती है। इसका डिफेंसेस भी बुरे तरह से टूट जाते हैं। लिंगडोंग गायब होता है और अचानक से इस कॉर्प्स के सामने प्रकट होता है। ये सीधा अपने ड्रैगन आर्म से डेमन कॉप्स के पेट पर अटैक करता है। इसके हाथों में वो एक व्हाइट लाइट का बॉल था जो कि काफी तेजी से रोटेट कर रहा था और जो डेमन कॉप्स के आंखों में एक लाल सा मर्डरस ऑरा था, इस व्हाइट लाइट के कारण अब ये गायब होने लगता है। डेमोनिक कॉप्स अब शांत हो जाता है। अब लिंगडोंग पीछे पलटता है और इस लड़की, चोटी वाली लड़की की तरफ देखता है। लड़की के होंठ पर थोड़े खून के निशान थे। लिंगडोंग अब इससे कहता है, मैंने तुमसे ऐसा कब कहा था कि अपने को इतना पुश करो कि खुद को इंजर्ड कर लो। वन वन शांत रहती है। इसके हाथों में ये जिथर था और इसे लेकर के यह स्माइल कर रही थी। फिर ये कहती है, कम से कम ऐसे तुम्हें ऐसा तो नहीं लगा कि मैं तुम्हारे लिए एक बर्डन हूँ। पर इस समय ये भी उस डेमोनिक कॉप्स को देख रही थी जिसकी आंखें अब रेड नहीं थी। लिंगडोंग इसकी बातों से सहमत तो नहीं था पर इसे कुछ बोलता नहीं है और कहता है, मैंने कब कहा कि तुम बर्डन हो। फिर ये मन में सोचता, शायद मैं ही तुम्हारे लिए एक बर्डन हूँ। लिंगडोंग जानता था कि एक रिइंकार्नेटर है। वन वन को समझ में नहीं आता है ये लड़का बोल क्या रहा है। फिर ये हंस के कहती, अगर ऐसा दिन भी आया कि तुम मेरे लिए बर्डन बने भी तो मैं तुम्हें प्रोटेक्ट करूंगी। लिंगडोंग के हाथों इस डेमन कॉप्स का वो व्हाइट मिस्टीरियस लाइफ की था जो इसने अभी निकाल लिया था। लिंगडोंग फिलहाल इस मिस्टीरियस लाइफ बोन बीड को देख रहा था। उसके बाद ये इसे अपने स्टोरेज रिंग में रख लेता है। इधर डेमन कॉप्स अब नीचे गिर जाता है। फिर ये इस डेमन कॉप्स की बॉडी को टच करके देखने लगता है। इसका डिफेंस सच में काफी स्ट्रॉन्ग था, यानी फिजिकल बॉडी। फिर ये कहता है वन वन से कि ये डेमन कॉप्स काफी स्ट्रॉन्ग है फिजिकल बॉडीज की, इसे यहाँ पर छोड़ना सही नहीं होगा। अगर मैं इसे अपना बना लूँ एक पपेट तो मजा आ जाएगा। ये सुनकर के वन वन कहती है पर पपेट स्किल तो हमारे पास है नहीं, ये तो पपेट सेक्ट वालों के पास है। थोड़ी देर लिंगडोंग को सोचता है, फिर ये कहता है मैं अपना युवान स्पिरिट इस डेमन कॉप्स में डाल देता हूँ तो ये मेरे कंट्रोल में आ जाएगा। पर वन वन कहती क्या तुम पागल हो, डेमन पपेट इसकी जो डेमोनिक की है काफी स्ट्रांग है, इससे तुम्हारा युवान स्पिरिट की भी डिस्ट्रॉय हो सकता है। पर फिर भी लिंगडोंग हंसता है और ये युवान स्पिरिट को निकाल, इसके आसपास एक कुछ ब्लैक पैटर्न्स बने हुए थे। इसे देखते ही वन वन भी पहचान जाती, कहती है ये तो डेवोरिंग एंसेस्ट्रल सिंबल है। और ये जानती थी क्योंकि लिंगडोंग ने एक बार ये यूज किया था। ये कहता है कि ये मेरा युवान स्पिरिट तो है पर इसे डेवोरिंग एंसेस्ट्रल सिंबल प्रोटेक्ट कर रहा है, तो चाहते हुए भी ये डेमोनिक की मेरा कुछ नहीं कर पाएगा। वन वन भी अब एक चैन की सांस लेती है। अब लिंगडोंग इसे कहता है मुझे प्रोटेक्ट करो, अब मैं ये प्रोसेस ट्राई करता हूँ। लिंगडोंग अब बैठ जाता है और वन वन इसे प्रोटेक्ट कर रही थी। लिंगडोंग अपने युवान स्पिरिट की को इस डेमन कॉप्स की बॉडी में भेजने लगता है, पर वो ब्लैक डेमन की शुरुआत में रजिस्ट करने लगता है, पर तुरंत ही लिंगडोंग के बॉडी से डिवोरिंग एंसेस्ट्रल सिंबल का पावर निकलता है और इस डेमोनिक की को ये सप्रेस कर देता है और साथ में युवान स्पिरिट को भी प्रोटेक्ट कर रहा था। अब फाइनली ये जो डेमोनिक कॉप्स था जमीन पर पड़ा हुआ था अपनी आंखें खोलता है। वन वन भी समझ जाती लिंगडोंग का मेथड काम कर चुका है। लिंगडोंग भी इधर अपनी आंखें खोलता है। दोनों अब काफी खुश थे कि इनका डिफेंस अब बढ़ गया है। अभी आराम से चाहे तो ली कियान से इस डेमन कॉप्स को फाइट करा सकते हैं और ली कियान भी हार जाएगा। दोनों अब काफी तेजी से जायो जायो वगैरह की तरफ मूव करते हैं। इधर जायो जायो की टीम में कई सारे लोग थे, पर फिर भी ये लोग डेमन कॉप्स को पकड़ नहीं पा रहे थे। तो भाइयों स्टोरी यहीं पर समाप्त करते हैं और मिलते हैं फिर शाम में एक नए Video के साथ।